हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं class टेंथ के अंदर जो आपका एक टॉपिक आता है इकोनॉमिक्स के अंदर sectors of Indian economy chapter है, उसके अंदर मनरेगा करके एक टॉपिक आता है। आज मैं जब सुबह न्यूज़पेपर पढ़ रहा था तो उसके अंदर आपका एक आर्टिकल आया, वो आर्टिकल मनरेगा से कनेक्टेड था। तो आइए आज समझ लेते हैं मनरेगा होता है क्या और क्या उसके अंदर कोई अपडेट हुआ है। कई बार जब हम class में बच्चों को पढ़ाते हैं तो पूछता है कि सर मनरेगा के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं उनको कितनी मजदूरी मिलती है, कितना उनको मेहनताना मिलता है। तो जब ये आर्टिकल आज मैंने पढ़ा तो सोचा बच्चों के लिए शॉर्ट वीडियो बना देता हूँ। मैंने जो ये आर्टिकल लिया है राजस्थान पत्रिका की तरफ से लिया गया, राजस्थान पत्रिका में आज ये आर्टिकल आया था, ठीक है। तो एक इमेज क्रेडिट उनकी तरफ से है। चलिए शुरुआत करते हैं, पहले अपन मनरेगा की बात कर लेते हैं, फिर इस आर्टिकल में क्या दे रखा है उसकी भी बात अपन करते हैं। ये मैंने एनसीईआरटी से लिया है, एनसीईआरटी के अंदर ये आपको दे रखा है मनरेगा के बारे में। Recognising this, the central government in India made a law implementing the right to work in about 625 districts of India. It is called Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2005, that is your MGNREGA. Under MGNREGA, all those who are able to and are in need of work in rural areas are guaranteed 100 days of employment in a year by the government. तो भैया आप पूरे साल बेरोजगार हो, ठीक है, इसकी जगह अगर आपको कहीं पर काम मिल रहा है, अगर आप काम करने के इच्छुक हो, तो सरकार मनरेगा के तहत ये एक स्कीम है जिसके तहत आपको काम मिल जाता है 100 डेज का। तो आप पूरे साल बेरोजगार होने की जगह कुछ टाइम के लिए तो आपको काम मिलेगा। कितने टाइम के लिए मिलेगा? 100 डेज, ठीक है। If the government fails in its duty to provide employment, it will give unemployment allowance. अगर 100 दिन का रोजगार नहीं मिल पाया और अगर आप एनरोल हो गए हो तो आपको उसके लिए अलाउंस मिलेगा, बट ऐसा होता नहीं जनरली। काम है, अगर किसी को एनरोल कर दिया है मनरेगा में तो उसको काम करना पड़ेगा। किस तरीके का काम? आपको गांव के अंदर आ, पार्क की चार दीवारी बनानी है या कुआं खोदना है या इस तरह का कहीं पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है, रोड बन रही है, कुछ ना कुछ उस जगह पर आपका लोगों को काम करवाया जाता है, ठीक है। The type of work that would in future help to increase the production from land will be given preference under the act. तो ये तो हुई बात आपकी मनरेगा की। अब आज अखबार में क्या आर्टिकल आया देखते हैं। केंद्र ने मनरेगा के तहत मजदूरी की दरों में बढ़ोतरी की है, ठीक है। मजदूरी की नई दरें 1 अप्रैल 2023, 2023 से लागू होंगी। कुछ स्टेट्स के अंदर आपका मनरेगा के अंदर रेट्स इंक्रीज हो गई हैं। केंद्र की ओर से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक मजदूरों के वेतन में 7 रुपए से लेकर 26 रुपए तक की बढ़ोतरी की गई है।
ठीक है, चलिए देखते हैं आगे। पिछले साल की तुलना में प्रतिशत के हिसाब से राजस्थान में मजदूरी में सबसे अधिक वृद्धि की गई है। राजस्थान के लिए संशोधित वेतन दो सौ पचपन रुपये प्रतिदिन है। ठीक है, हरियाणा में मजदूरों को मनरेगा से के तहत सबसे अधिक 357, तीन सौ सत्तावन रुपये प्रतिदिन मिलेगा। वहीं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जैसे कई राज्यों में सबसे कम 221, दो सौ इक्कीस रुपये दैनिक मजदूरी मिलेगी। वहीं बिहार, झारखंड में पिछले साल के मुकाबले मजदूरी आठ प्रतिशत बढ़ाकर दो सौ दस रुपये से दो सौ अट्ठाईस रुपये की गई है। मजदूरी में सबसे कम इजाफा कर्नाटक, गोवा, मेघालय और मणिपुर में किया गया है। मनरेगा के तहत देश भर में हर परिवार को न्यूनतम सौ दिन का रोजगार उपलब्ध कराया जाता है। तो यहाँ पे आपका राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड का दे रखा है, जिसके अंदर हरियाणा में तीन सौ इकतीस से तीन सौ सत्तावन, थ्री थर्टी वन से थ्री फिफ्टी सेवन हो गया है। ठीक है, सबसे अधिक भी यहीं पर आपका दे रखा है। ठीक है, चलिए, तो आपका आज एक शॉर्ट वीडियो था जो कि मनरेगा के ऊपर था। आई होप जब आप ये चैप्टर पढ़ेंगे तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you.